इस माइट अपचानल लालो चोदरी लोग में स्वागत है आज किशनी लोग से हम ये बताना चाहते कि जो लोग पुलिस की एक्जाम के प्रिपेरेशन कर रहे हैं और फाइनली जोब लेना चाहते हैं तो इसके लिए ये वीडियो काफी मपटन बनने वाला है क्योंकि मैंने दोनों एक्जाम पास के है रनिंग और राइटिंग और फाइनल मेरिट से बाहर हो लेकिन आपको इस वीडियो से आपको ये जनकरी मिल जाए कि नेक्ट टाइम आपको राइटिंग और रनिंग में आपको कितना मार्क लाना पड़ेगा और आपको फाइनली इसी वीडियो से जानकरी मिलने के बाद मिल भी सकती है तो वीडियो पुरे-पुरे देखना और बिल्कुल स्किप मत किजिए लाइक ज़रू करतीगा और सब्सक्राइब करना ना भूले सब्सक्राइब करने पार बेल आइकन को अल पर सेट करतीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो आप कमेंट में जरू बताना है तो आपको सबसे पहले में मेरा प्रूप के साथ आपको बताना चाहूँगा कि आपको नेक्स टाइम आपको कितना मेरिट और कितना मार्क लाना पड़ेगा तो देखते रहे वीडियो को तो फ्रेंट्स आप देख सकते हो स्क्रीन पे मेरा नाम और किस साल में मैंने ये एक्जम दिया था 2021 और 2022 वो भी लिखा है और जो मैंने रणी एक्जम पांस किया है उसका लेबल भी आप देख सकते है पांस और पी एश्टी पांस और मैंने तिन मौन्ध की प्रेक्टिस किये थी और मुझे एक्जम में 25 में से 12 पॉइंट मिले थे अगर आपको फाइनली जोब लेना चाते है तो आपको कम से कम 20 मार्क लाना पड़ेगा और आपको 5 या से मौन्ध की प्रेक्टिस करना पड़ेगा तब ही आपको फाइनली जोब मिल सकती है और उसके बाद मैंने जो राइटिंग एक्जम पास किया है उसका भी आप प्रूप देख सकते हो जो मेरा मेरिट लिस्ट में नाम है वो देख सकते हो राइटिंग एग्जाम में मेरा 47.68 पॉइंट थे और रणिंग एग्जाम में मेरा जो 12 पॉइंट है वो आप इस स्क्रीन पे देख सकते हैं और टोटल मेरिट है 59.68 उसके बाद मेंने जो डोक्यूमेंट वेरिपिकेशन किया है उसका भी पॉपा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मेरा नाम लिखा है और नीचे 6 सप्टेमबर 2022 को दिन मेंने जो डोक्यूमेंट वेरिपिकेशन किया है और टाइम भी आप देख सकते हैं और उसके बाद जो final merit list है उसमें मेरा नाम नहीं है क्योंकि ST category का जो cut off है वो 66 का merit है और मेरा जो final merit है 59.68 अगर मैंने running में ज्यादा मेहनत की होती तो आज finally मुझे ये जोग मिल जादी